तुद्ध स्वागत है अब के टुडेश्पर्ट यंग रेबल स्टार प्रभास जो है वह उत्तर भारत में भी आज उतनी पॉपलर है जोतनी पॉपलर वो द्रेक्शन भारत में लेकिन उनके साथ एक समस्या ऐसा लगता है कि प्रोजेक्ट लग़े प्रोजेक्ट उनके हिंदी में उसने रिकार्ट तोर बिजनस भी किया लेकिन उसके बावजूद वो एक आउटस्टेंडिंग हिट इसलिए नहीं बन पाई क्योंकि इस फिल्म का बजट इतना ज्यादा था कि बॉक्स आफिस पर इतना भी कमाल है वो एक एबरिज अर्णर ही बन करके रह गई ह सेम समस्या मेरे खाल से अगली फिल्म में आने वाली है हाला कि जब जब फिल्म शुरू कर रहे थे उस समय प्रवास का ये मानना था कि वो एक ऐसी फिल्म बनाना चाह रहे है जो कि एक रिलेटिवले लिमिटेड बजट के अंदर बन कर भी तैयार हो जाए लेकिन बजट इ वो इंटरेस्ट का लॉस एक तरफ था उसके बाद जो है अब जब कि ये पूरा प्रकरन चल रहा है तो फिल्म फिर जो है फिल्म चली पी ठंडे बस्ते में इसका मतलब है कि ये फिल्म और जादा हाई कॉस्ट करेगी बिगाज इंटरेस्ट रुकने वाला नहीं है इस पी क्रियेट किया जाएगा जो कि मेरे ख्याल से एक बहुत ही बड़े बजट का काम पो जाता है जितना उसमें ग्रीन स्क्रीन का काम करना पड़ेगा जितना सेट क्रियेशन का काम करना पड़ेगा इंटर बिकम ए एक स्ट्रीम ली कॉस्टी प्रजेक्ट और वैसी पर स्थित क्योंकि अभी भी जादू बरकरार है प्रवास का लेकि इस फिल्म के अंडर बजट फिनिश होने जो है ये एक बड़ी समस्या रहेगी आपके क्या कहना है कि आप फिल्मों को बजट के ऊपर जाने के समय ही जो है रोग देना चाहिए क्या कोई ऐसा स्टॉप क्रॉक मेकनिज फिल्मों कोई वे अभी हम लगातार वीडियो शूट कर रहे हैं पाहर भली ही जो है व बंदी कर दीगई आसाओ हो वीडियो शूट कर रहा है हमारे टेक्नीशिंस घर होने बयाट करके देट आइडिट कर रहे हैं तमाम चीजें चल रही हैं आप कतर भी निश्यंत रहे कि यहां पर जो है काम आपका चलते रहा है धन्यवाद